हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
तो आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दियों का स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा healthy and tasty raita. तो देखकर ही आपको ये लग रहा होगा कि कितना ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए देख लेते हैं इसकी बहुत ही सिंपल सी रेसिपी। तो यहाँ मेरे पास है ये बथुआ, जो कि सर्दियों में मिलता है। बथुए का पराठा भी हम बनाते हैं, बथुए का साग भी बनाते हैं। तो यही बथुआ है। तो मैंने इसकी जो डंडियाँ हैं उन्हें निकाल दिया है, यानी कि पत्तियाँ पत्तियाँ हमें लेना है और अच्छी तरीके से वॉश करना है, क्योंकि पत्तियों वाली सब्जियों में बहुत सारी धूल मिट्टी रहती है। तो आप इसे अच्छी तरह से एक से दो बारी पानी में धो लीजिए। अब यहाँ पर मेरे पास दही को मैंने मथ लिया है और थोड़ा सा पानी डालकर डाइल्यूट कर लिया है, क्योंकि इसका रायता जो है थोड़ा सा पतला ही बनेगा, क्योंकि जो बथुआ हो जाएगा काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। तो बस अब हमें बथुए को उबालना है। एक तरफ पानी देखिए भगोने में मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, तो पानी में उबाल आने ही वाला है। इसके बाद ही हम जैसे ही पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा बथुआ डाल देंगे और बस दो से तीन मिनट के अंदर ही जो बथुआ है वो अच्छी तरह से बॉयल हो जाता है। हमें इसे ओवर बॉयल नहीं करना है, यानी कि ओवर कुक नहीं करना है, उससे इसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। इसे हम बिल्कुल हल्का सा ही ब्लांच जैसा ही करेंगे कि इसका बस कच्चापन चला जाए। तो अभी बस इसमें एक से डेढ़ मिनट ही हुआ है, बस थोड़ा सा इसे और पका लेती हूँ आधा मिनट के लगभग, और फिर हम जो है इसका गैस को बंद कर देंगे। तो अभी देखिए पानी का कलर चेंज हो गया है, तो इसका मतलब है कि बथुआ अच्छे से पक चुका है। गैस को ऑफ़ कर देंगे और पानी को ड्रेन कर लेंगे, यानी कि जो बथुआ है, पत्तियां हैं, उसे हम निकाल लेते हैं। और मैं इसे डायरेक्टली मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र कर रही हूँ, लेकिन ठंडा हो जाने के बाद ही पीसूँगी। कभी भी जार में गरम-गरम ना पीसें, उससे जो ढक्कन है वो खुल जाता है और आपके कपड़े गंदे हो जाएंगे और आप जल भी सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। जब तक हमारा बथुआ गर्म हो रहा है, हम अपने दही में यानी मट्ठा में तड़का लगा लेते हैं। तो एक तड़का पैन ले लिया है, गैस पर मैंने रख दिया है। सरसों का इसमें तेल डाल दिया है एक चम्मच। तेल को अच्छी तरह से गर्म हो जाने दें। जब तक तेल गर्म हो रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा नमक और मिर्च मिला लेते हैं स्वाद के लिए। तो लाल मिर्च पाउडर तीखेपन के हिसाब से ही डालिएगा और नमक भी आप अपने स्वाद अनुसार ही डालिएगा। लाल मिर्च की जगह आप यहाँ हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो अब यहाँ देखिए जो तेल है हमारा वो गर्म हो गया है अच्छे से। तो इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग और एक चम्मच के लगभग यानी एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा को अच्छी तरह से चटक जाने देंगे। जीरे का कलर थोड़ा चेंज हो जाना चाहिए, तभी हम इसमें तड़का लगाएंगे। देखिए अब जो कलर है वो चेंज हो गया है, हल्का सा डार्क हो गया है, तो तुरंत ही हम इस तड़के को इसमें पोर कर देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे।
तो बस तड़का लगाने के बाद में इसे प्लेट से हम तुरंत कवर कर देंगे, जिससे कि इसका सारा जो बढ़िया बढ़िया खुशबू है बाहर ना जाए। और यहाँ पर बथुआ भी ठंडा हो गया है तो इसे भी पीस लेती हूँ। थोड़ा सा मैंने इसे दरदरा ही पीसा है, बिल्कुल जो फाइन प्यूरी नहीं बनाया है। और ये ठंडा हो चुका है, इससे बहुत ही हल्का सा भी धुआँ निकल रहा है, ये बहुत ही हल्का ही गर्म है। तो बस इसमें हम इस पर डाल देते हैं इसे। देखिए कितनी बढ़िया जो इसकी प्यूरी है इसे, और हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। बहुत ही टेस्टी होता है दोस्तों, बहुत ही हेल्दी होता है। और देखिए चुटकियों में बन गया। आप चाहे तो लाल मिर्च यानी जो सूखी लाल मिर्च होती है उसका भी तड़का इसमें दे सकते हैं। तो बस अब आपका रायता तैयार है बथुए का, बहुत ही टेस्टी होता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा मेरी रेसिपी से। और आज की वीडियो पसंद आए हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।